Hi everyone, स्वागत है आप सभी का Stay Magical हिंदी पे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं फ्रेंड्स, तो मेरा नाम है वैशाली और ये एक pick a card reading है, tarot reading है and it's about message from your spirit guides. आपकी स्पिरिट गाइड्स आपको क्या बताना चाहती हैं, क्या मैसेज देना चाहती है, उस बारे में ये जो रीडिंग है। एंड एज यूजुअल यहाँ पर मैंने तीन कार्ड लिए हैं, तीन पाइल लिए हैं, तीनों में से आप कोई भी चूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। This is the card number one. I hope you are able to see that within the next few months. And उसके बाद हमारे पास है कार्ड don't stop का। Then we have no need to worry. आप इंट्यूटिवली इनमें से कोई भी कार्ड चूज कर सकते हैं। इनका टाइम जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आपको पूरी वीडियो देखने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। हाय एवरीवन, तो जिन भी लोगों ने within the next few month का कार्ड चूज किया है, तो ये कार्ड मैं अभी रीड नहीं करूंगी, पहले मैं कार्ड्स निकालूंगी, उसके बाद हम ये कार्ड रीड करेंगे। So first of all I will see your current energy, कि आपकी अभी की करंट एनर्जी क्या है, and then will see message from your spirit guides. Thank you spirit guides of pile number one. Please spirit guides, क्या करंट एनर्जी है इन लोगों की? वो का कार्ड आया है यहाँ पर। ओके, आप में से कुछ लोग अपने करियर पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं या फिर ऐसा कुछ टाइम चल रहा है जहां पर you are just feeling like that you should focus on your career right now. Fourth house दिखा रहा है अगेन एक स्टेबिलिटी आप अपनी लाइफ में चाहते हैं। कुछ लोग घर खरीदना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं। Some of you guys may be want कि फैमिली लाइफ थोड़ी सी आपकी स्टेबल हो जाए, बैलेंस्ड हो जाए, इस तरीके की यहाँ पे एक एनर्जी है। आप में से कुछ लोगों का हो सकता है कि घर में अभी या तो बहुत ज़्यादा बन नहीं रही है या फिर बहुत ज़्यादा बन रही है, दोनों में से कोई भी एक चीज़ हो सकती है। Because fourth house जो है talks about lot of things, but यहाँ पर मुझे इस चीज़ से काफ़ी रिलेटेबल लग रहा है। हो सकता है कि आपकी फैमिली में किसी पर्सन की हेल्थ ठीक नहीं है, या तो आप उसको लेके स्ट्रेस्ड आउट है या अपनी हेल्थ को लेके स्ट्रेस्ड आउट है। कुछ लोग यहाँ पे मेडिकल फील्ड में भी हो सकते हैं, या तो एम बी बी एस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या डॉक्टर हैं या डेंटिस्ट हैं, नर्स, समथिंग लाइक that, वो भी पॉसिबिलिटी है। क्योंकि एक रूटीन मुझे यहाँ पर दिख रहा है जहाँ पर मुझे ये चीज़ भी दिख रही है that you guys are trying to analyse things in your life. आप अपनी लाइफ में चीज़ों को एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हो। Thank you spirit guides. एक टैरो कार्ड निकालना चाहूंगी ताकि हम और क्लियर एनर्जी देख सकें और आपको समझ आ सके कि आने वाली आगे वाली जो रीडिंग है वो आपके लिए है या नहीं है। Thank you spirit guides, please बताइए इनकी current energy. Queen of Pentacles, wow, definitely lot of you guys are focusing on your career. Wow, as I told you. और कुछ लोग चाहते हैं कि लाइफ में स्टेबिलिटी आ जाए, कमिटेड रिलेशनशिप चाहते हैं, शादी चाहते हैं, समथिंग लाइक that. ये चीज़ भी पॉसिबल हो सकती है क्योंकि सिर्फ पेंटिकल्स जो है स्टेबिलिटी भी दिखाते हैं लाइफ के अंदर। सो, वो चीज़ भी मुझे यहाँ पर दिख रही है। और इमोशंस इस टाइम आपके काफ़ी ज़्यादा उभर के निकल रहे हैं। मतलब हो सकता है you are feeling very much emotions right now, और कुछ लोगों को यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि आगे का जो रास्ता है ना वो दिख नहीं रहा है एंड uh, मुझे इस टाइम थोड़ा सा ब्रीदिंग इशू हो रहा है, बात करने में एंजाइटी हो रही है। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे ये एनर्जी भी यहाँ पर आप लोगों की फील हो रही है इस तरीके की कि आप लोगों को काफ़ी एंजाइटी हो रही है और थोड़ा सा डिफिकल्टी हो रही है ये समझने में कि क्या जो आप डिसीजन ले रहे हैं या जो भी आप प्लान कर रहे हैं, सोच रहे हैं, क्या वो इन फ्यूचर जाके आपको सही रास्ते पे लेके जाएगा या उससे आपको सक्सेस मिलेगा, वो वाली चीज़ भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आ रही है। सो let's see कि आपकी स्पिरिट गाइड्स आपको क्या बताना चाहती हैं। It's a quick reading, तो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कार्ड्स निकालूंगी फ्रेंड्स, तो उसी हिसाब से प्लीज़ आप माइंड में रख के रीडिंग को देखिएगा। तो अगर करंट एनर्जी मैच करती है तो ही आगे की वीडियो देखिएगा, अदरवाइज आप लोग जो मैं हमेशा कहती हूँ मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग करा सकते हैं। इस टाइम अगर आप वैसे भी कोई भी tarot reading अगर बुक करते हैं, tarot reading अपनी कराते हैं, तो उस tarot reading के अंदर आपको कुछ सर्विसेज जो है वो फ्री मिलेगी जो मैं यूजुअली नहीं देती हूँ। मीन्स कि आपको बर्थ चार्ट जो हम कुंडली देखते हैं एस्ट्रोलॉजी के थ्रू, वो आपको फ्री मिलेगा। तो कोई भी अगर आप रीडिंग पेड रीडिंग बुक कराते हैं तो आपको बर्थ चार्ट फ्री मिलेगा thirty first December two thousand twenty one तक। मैं उसमें आपकी करंट एनर्जी भी चेक करूंगी और आपको साथ ही साथ ये भी बताऊंगी कि एंजल्स गाइडेंस क्या देना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर आप वो कराना चाहें तो मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके बुक करा सकते हैं, Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको यूजर नेम दिख रहा होगा। Thank you spirit guides for pile number one. Pile number one, आप लोगों की लाइफ में, कुछ लोगों की लाइफ में with in next few month कोई न्यू लव आने वाला है। This is very strong. कोई जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकता है, बट साइन पे बहुत ज्यादा मत जाइएगा, it's about the energy. तो मुझे कोई एक ऐसा पर्सन लग रहा है जो मेल है या फीमेल है, डजेंट मैटर, बहुत फेमिनिन एनर्जी है, काफी एक्सप्रेसिव होंगे बात करने में, और उसके अलावा जो मुझे दिखता है कि काफी हद तक अपनी चीजों को एक्सप्रेस करेंगे, कुछ फील करते होंगे तो आपको बताएंगे, एक्सप्रेस करेंगे। एज अ फ्रेंड पहले आप दोनों का अच्छा कनेक्शन बन सकता है, उस चीज की भी बहुत पॉसिबिलिटी यहाँ पर आ रही है। Let's see और स्पिरिट गाइड्स क्या बताना चाहती हैं। Thank you spirit guides of pile one. क्या मैसेज है इनके लिए स्पिरिट गाइड्स, क्या मैसेज है इनके लिए? We have the wheel of fortune. Okay, some people, some of you guys are going through a cycle. कोई साइकिल चल रही है आपकी लाइफ के अंदर। It's a very या वेरी स्ट्रॉन्ग साइकिल। एक आपकी लाइफ में साइकिल चल रही है जहां पर आप बिल्कुल एंड पर हैं। टेन ऑफ सॉर्ड्स बात करता है कि किसी चीज की बिल्कुल वर्ज पे है, जैसे कि पहाड़ की एक एज नहीं होती है कि हम वहां खड़े हैं। I am really sorry, card यहाँ टिक नहीं रहा है तो मैं इसको यहाँ रख देती हूँ। वहां पर आप लोग हैं जो ये कार्ड मुझे यहाँ पर दिखा रहे हैं।
And इसका ना एक रीज़न है जो अभी आपकी लाइफ में जो भी टाइम चल रहा हो, because I know ये जनरल रीडिंग है तो सिचुएशन सारी सारी सबसे मैच नहीं करेंगी, बट ये जो टाइम आपकी लाइफ में अभी चल रहा है, पहली बात बहुत कुछ सिखा रहा है आपको लाइफ के बारे में। हो सकता है आप में से काफ़ी लोग अभी लाइफ में अपनी जर्नी में अकेले भी हैं, सिंगल हैं या फिर लोनली फील कर रहे हैं, बट ट्रस्ट मी आप लोग बहुत स्ट्रांग बनते जा रहे हैं। जो एक मुझे एक बहुत स्ट्रांग यहाँ पर एक फीलिंग आ रही है आप लोगों के लिए। And nine of swords sorry nine of cups is telling me एक विश फुलफिलमेंट। ये जो कुछ भी हो रहा है ना, एक तो आपके हार्ट चक्रा को ओपन करने में हेल्प कर रहा है, आपको अपने आप को समझने में बहुत हेल्प कर रहा है जो भी आपका टाइम चल रहा है। Because हो सकता है कुछ लोग जो पाइल नंबर वन देख रहे हैं ना, किसी चीज़ को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कुछ भी हो सकता है, करियर, लाइफ या फिर लव लाइफ, कोई भी चीज़ है आपकी लाइफ में जिसको लेकर आप बहुत परेशान चल रहे हैं, but this nine of cups ये एक होप दे रहा है मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए कि एक विश फुलफिलमेंट इन फ्यूचर होने वाली है आपकी लाइफ के अंदर। कोई आपकी विश, कोई आपकी इच्छा जो है वो पूरी होने वाली है। और साथ ही साथ बहुत सी यहाँ पर मुझे एक इनलाइटमेंट दिख रही है, एक उजाला दिख रहा है आप लोगों के लिए, जो आपको इस अंधेरे से बाहर निकालने वाला है। जो आप लोगों को अभी फील हो रहा है उस अंधेरे से आप बाहर निकलेंगे। और ऐसा हो रहा है कि कोई इंसान ना एक्सपैंड हो रहा है, ग्रोथ हो रही है, कोई एक्सपैंड हो रहा है, वो वाली यहाँ पर एनर्जी आ रही है कि समवन is expanding. बहुत स्ट्रॉन्ग एक्सपैंड वर्ड यहाँ पर आ रहा है कि कोई इंसान जो है ना, वो जैसे कहते हैं ना कि कोई कली छोटी है और वो पूरी खिल रही है, वो वाली चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो वो आपकी लाइफ में वो चीज़ चल रही है वेरी स्ट्रॉन्ग। आप में से कुछ लोग अर्थ साइन हो सकते हैं, टॉरस, वर्गो, केप्रिकॉर्न, या काफ़ी चांसेस है कि आप लोगों के चार्ट में फायर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मीन्स कि एरीज मेष राशि, आपकी धनु राशि जो सेजिटेरियस हो गई, और सिंह राशि Leo. Thank you spirit guides, please tell us angels and spirit guides क्या मैसेज देना चाहते हैं आप इन्हें। वाओ, नाइन ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड आया है तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर लूंगी। We have the page of wands, nine of swords यहाँ पर बात करता है, again nine ten, definitely it's a cycle over here for you guys. Stressful situation है किसी चीज को लेके, कोई पास्ट की चीज भी हो सकती है जिससे आप बिल्कुल अब एंड पे आ गए हैं, जहां आपको लग रहा है कि अब आपको ये छोड़ देनी चाहिए। कोई पर्सन हो सकता है, लव इंटरेस्ट हो सकता है, कोई तरीके की आपकी सोच हो सकती है, कुछ हो सकता है कि आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर रहे हो, बहुत टाइम से हो नहीं रहा, ऐसी कोई चीज हो सकती है, या फिर करियर में किसी चीज को लेके ऐसा कुछ प्रॉब्लम इशू है जहां से आप थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं। ओ my God, मुझे इस कार्ड में एक बहुत अमेजिंग चीज दिखी है जो मुझे यहाँ पर पहले नहीं दिखी कभी भी। ऑल्दो uh, यहाँ पर एक इनविजिबल काइंड ऑफ बेड बना हुआ है, बट मुझे यहाँ पर ऐसा दिखा कि कोई हाथ रख के सिला रहा है।
इस पर्सन के सर पे हाथ रखकर उनको प्यार कर रहा है। एक बहुत स्ट्रॉन्ग इंटेंस फीलिंग आई कि आपकी एंजल्स, आपकी spirit guides, they are with you, you are not alone, they are actually with you and they are actually helping you in your life right now. वो आपको समझाने की कोशिश कर रही हैं, साइन दे रही है। मे बी आप लोगों को बर्ड्स बहुत ज़्यादा दिख रही हो, पॉसिबिलिटी है बर्ड्स, स्काई यहाँ पर बहुत ज़्यादा आ रहा है। आप लोग काफ़ी टाइम जो है वो बाहर निकाल रहे हो, मून देख रहे हो, स्टार्स देख रहे हो, वो चीज़ मुझे ऐसी यहाँ पर दिख रही है। पेज ऑफ वॉन्ड्स बताता है एक new beginning. Whatever is happening right now, जो कुछ भी अभी हो रहा है, it will definitely bring a new beginning, a new chapter in your life. और आपको ना अपनी एक कुछ नई चीज़ भी पता चलेगी अपने बारे में जो आपको अभी नहीं पता है। कोई ऐसी चीज़ जो आपको अभी फियर है, जिस वजह से आप देख नहीं पा रहे हो, कोई भी चीज़ हो सकती है। मीन्स कि फॉर एन एग्जाम्पल कि मे बी आप बहुत ज़्यादा लोगों से हेल्प नहीं ले पाते हो, तो in future you will realise कि वो आपके अंदर का खुद का एक लिमिटिंग बिलीफ थी या फियर था, ऐसा नहीं है। या किसी पर्सन को या किसी चीज़ को लेके आपकी एक बिलीफ सिस्टम है जो आप बहुत नेगेटिव सोचते हो, उस चीज़ से आप बाहर आओगे। जो मुझे ये कार्ड यहाँ पर दिख रहा है, एक बहुत प्यारी सी ना एक न्यू बिगनिंग दिख रही है। जैसे होता है ना कि बेशक पास्ट में लव लाइफ अच्छी नहीं रही है, बट स्टिल एक दोबारा से एक आशा की किरण दिख रही है लाइफ में कि चीज़ें अच्छी होंगी। और करियर में भी यही चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है आप लोगों के लिए। Wow, page of cups. कुछ लोग इन फ्यूचर आपको हेल्प कर सकते हैं, कोई नए फ्रेंड्स भी आपके बन सकते हैं, एंजल्स भेजेंगे उन लोगों को आपको हेल्प करने के लिए। Seven of swords, okay, five of swords. कुछ पास्ट के लोग हो सकता है आपकी लाइफ में वापस आएंगे जो आपकी एंजल्स आपको बताना चाहती हैं, स्पिरिट गाइड्स बताना चाहती हैं, जिन लोगों ने आपके साथ गलत किया, बुरा किया, because there is there will be a time of balance and karma. So definitely balance and karma मुझे आप लोगों के लिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है बहुत स्ट्रांगली, पाइल नंबर वन, कि वो बैलेंस और कर्मा आप लोगों की लाइफ में डेफिनेटली आएगा। एंड सेवन ऑफ सोर्ड्स मुझे दिखा रहा है कि कोई पास्ट का पर्सन आपके लाइफ में आ सकता है, या थोड़ी सी पास्ट की कुछ नेगेटिव चीज़ें भी आ सकती है, कि हो सकता है कि कोई घर में आपके पर्सन है जो आपके काम को लेके आपके उस चीज़ के अगेंस्ट है या उस चीज़ में आपको सपोर्ट नहीं करता, तो ब्लॉकेजेस इन फ्यूचर में थोड़ा बहुत आ सकते हैं। एंड कोई पर्सन भी आ सकता है, अगेन बार बार मैं बोल रही हूँ, कोई पास्ट के पर्सन भी आ सकते हैं जिनकी इंटेंशंस आपको लेके ठीक नहीं है, बट आपकी उस पर्सन के साथ कुछ कार्मिक साइकिल है जो आप बहुत जल्दी खत्म करके उसमें से बाहर निकलोगे। It's a very strong message because मुझे यहाँ पे सारी जगह सिर्फ क्रो, बर्ड्स यही दिखाई दे रहे हैं। तो ये कनेक्शन, जो लोग कनेक्शन के पर्पज से देख रहे हैं, हो सकता है ये पास्ट लाइफ कनेक्शन है आपका। और जो लोग ये नॉर्मल तरीके से देख रहे हैं, करियर को लेके देख रहे हैं, काफी स्ट्रॉन्ग एक ऐसा है कि यहाँ पे कार्मिक लेसन है जो आपकी लाइफ में चल रहा है। वो चीज थोड़ा सा बाहर वापस आ सकती है in future, but I still feel कि आप लोग उस चीज से बाहर निकल जाओगे। जो भी ये इशू है, जो भी ये चीज है आपकी लाइफ में, आप उससे बाहर निकलोगे और बैलेंस, जस्टिस मिलेगा आपको आपकी लाइफ में, जो बहुत टाइम से नहीं मिला है ना, वो बैलेंस और वो जस्टिस आपको अपनी लाइफ के अंदर मिलेगा यहाँ पर।
Let's see what the other cards और कार्ड्स क्या बताते हैं आपके बारे में। Thank you spirit guides, thank you for helping me. We have the card healing chaos. Wow, so you guys are healing, this is amazing. ये नाइन ऑफ कप्स और ये हीलिंग केओस का कार्ड, ये कार्ड जो है ना ये मुझे काफी हद तक यहाँ पर वही चीज दिखा रहे हैं। Let me just a second, I hope कि आपको रीडिंग सॉरी आपको कार्ड दिख रहे होंगे, मैंने मैंने ये ध्यान नहीं दिया। या सो हीलिंग केओस मुझे काफी मैच करता हुआ यहाँ पर दिख रहा है that you are going through some kind of transformation and healing into your life, and this is really amazing कि ये हीलिंग इन फ्यूचर आपकी लाइफ में बिल्कुल आएगी। Thank you spirit guides. Courage, wow, you need to be strong pile number one. Universe आपको यही मैसेज देना चाहती है, आपकी स्पिरिट गाइड्स, आपकी एंजल्स, कि आपको थोड़ा स्ट्रांग रहना पड़ेगा and definitely things will change in your life. आपकी लाइफ में जो ये चीज़ें हैं ये बिल्कुल चेंज होंगी, जो आपकी स्पिरिट गाइड्स यहाँ पर आपको बता रही हैं। So let's see with the other cards कि बाकी के कार्ड्स हमें क्या बता रहे हैं आपके बारे में, आपकी एंजल्स आपको और क्या मैसेज देना चाहती हैं। Pile number one, I really feel कि आप में से कुछ लोग ना कुछ करना चाहते हैं, आप लोगों के पास कोई प्लान और आइडिया है, बट यहाँ पर करेज की थोड़ी कमी है। मीन्स कि आप आगे आके एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। तो काफ़ी चांसेस हैं कि अभी आपको क्या ज़रूरी है कि अभी थोड़ा सा आप रेस्ट करें, अभी थोड़ा सा रिलैक्स करें, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी आपको इन फ्यूचर मिलेगी। मे बी हो सकता है कि आप जो चीज़ चाह रहे हैं अभी वो हो नहीं पा रही है, वो काम बन नहीं पा रहा है, but the cards are showing me कि डेफिनेटली आपको एक अपॉर्चुनिटी इन फ्यूचर मिलेगी जहां पर तब आप एक्शन लेने वाली एनर्जी में भी होंगे और एक्शन ले भी पाएंगे, कि आप अपने उस आइडिया को प्रेजेंट भी कर पाएंगे। This is really wonderful, क्योंकि मुझे आप लोगों के लिए ऐसा दिख रहा है कि कुछ लोग जॉब के लिए ढूंढ रहे हैं, जॉब नहीं मिल रही है, बट जब ये आपका ये जो टाइम है बहुत जल्द मुझे आता हुआ दिखाई दे रहा है और फिर आप जॉब के लिए जा रहे हैं, क्योंकि कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत बार जॉब इंटरव्यूज दे दे चुके हैं एंड काफ़ी अच्छा रिजल्ट नहीं आया है, थोड़ा सा रिजेक्शन भी मिला है आपको, बट जो कुछ भी अभी हो रहा है ना, you are learning lot of things. इस इंटरव्यूज के थ्रू भी आप काफ़ी कुछ सीख रहे हो एंड बहुत चांसेस हैं within the next few month आपको कोई अच्छी जॉब मिलने वाली है। Thank you spirit guides, क्या मैसेज देना चाहते हैं आप इन्हें? Thank you thank you thank you so much. क्या मैसेज देना चाहते हैं आप इन्हें? Gratitude and surrender. See, I told you, I release my need to control. थोड़ा सा आपको अभी रिलैक्स करने की ज़रूरत है, जो ये कार्ड मुझे यहाँ पर बता रहा है। I am thankful, but relax करने का मतलब ये नहीं होता कि आप हिम्मत हार जाओ, क्योंकि करेज का कार्ड मुझे ये दिखा रहा है हिम्मत नहीं हारनी है।
अभी बस थोड़ा सा रेस्ट करना है आपको, आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि आपका माइंड भी ना बहुत ज़्यादा उलझा हुआ है, वर्क नहीं कर पा रहा है, मेंटल ब्लॉकेजेस थोड़ी मुझे यहाँ पर लग रही है, वो धीरे धीरे कम निकलेंगी। थोड़ा सा जब आप रिलैक्स करोगे तो धीरे धीरे आप उस नेगेटिव एनर्जी से बाहर आ जाओगे। ग्रैटिट्यूड का कार्ड मुझे दिखाता है, I am grateful for this life and opportunity that it present. So आप ग्रेटफुल हैं, आप हैप्पी हैं, आप खुश हैं, आप इस चीज़ को लेके you know काफ़ी भगवान को धन्यवाद बोल रहे हैं, गॉड अल्लाह को thank you बोल रहे हैं कि उन्होंने ये सब कुछ आपको आपकी लाइफ में दिया, और उस चीज़ की आप वैल्यू को समझ रहे हैं, कदर कर रहे हैं उन चीज़ों की आप लाइफ में, क्योंकि वो जो ग्रैटिट्यूड होता है ना वो आपकी एक एनर्जी को बढ़ाता है, आपकी वाइब्रेशन को हाई करता है, जिससे क्या होता है कि हम अपनी लाइफ में ज़्यादा चीज़ों को मैनिफेस्ट कर पाते हैं। अगर जो अभी हमारे पास है उनको लेके हम बिल्कुल भी खुश नहीं हैं, बहुत नेगेटिव हैं, तो हम जब भी उन चीज़ों को देखेंगे तो हमें नेगेटिव ही फील होगा और वही वाली एनर्जी आपकी बढ़ेगी। लेकिन अगर हम उन्हीं चीज़ों को देख के अच्छा फील करें कि thank God हमारी लाइफ में एटलीस्ट ये चीज़ है, ये चीज़ है, तो वो हमें सब पॉजिटिव चीज़ें दिखेंगी, तो हमारी वाइब्रेशन और एनर्जी भी हाई होगी और तभी हम अच्छी चीज़ें अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर पाएंगे या अच्छी चीज़ों की तरफ बढ़ पाएंगे और अट्रैक्ट कर पाएंगे। So pile number one, it was an amazing reading for you guys. I really feel next छः महीने के अंदर ना कुछ एक शिफ्ट, मेजर शिफ्ट आने वाला है आपकी लाइफ के अंदर। कुछ लोगों को तो तीन से छः महीने के बीच में ही कोई बहुत अच्छी न्यूज़ मिलने वाली है, जॉब मिलने वाली है। बहुत ज़्यादा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर फील हो रहा है। एंड जिस भी एनर्जी में आप अभी हैं ना, ट्रस्ट में आपको बहुत हंसी आएगी एंड you will feel कि मैं फालतू में इतना स्ट्रेस ले रही थी या स्ट्रेस ले रहा था, नाउ मुझे ऐसा कुछ फील ही नहीं होता। तो वो वाली चीज़ मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपके लिए दिखाई दे रही है। तो अगर आप लोगों से ये रीडिंग मैच करती है तो मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। आप पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके बिल्कुल करा सकते हैं, बट only message. एंड दूसरी चीज़, अगर आप और स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड पिक कार्ड रीडिंग्स देखना चाहते हैं या स्पिरिचुअलिटी के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे मेरे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर यूज़र नेम आ रहा होगा और अगर आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलेंगे ना तो वहाँ पर आपको लिंक भी मिल जाएगा। So thank you so much, have a nice day, bye, take care. Hello pile number two, तो जिन भी लोगों ने don't stop का कार्ड चूज किया है, चलिए देखते हैं आप लोगों की रीडिंग। सो, पहले मैं आप लोगों की देखूंगी करंट एनर्जी कि आपकी अभी की एनर्जी क्या है, and then will see your message कि यूनिवर्स स्पिरिट गाइड आपको क्या मैसेज देना चाहती हैं। Okay, we have the card page of cups. Please universe, इनकी करंट एनर्जी क्या है? Hanged man, okay, nine of cups, okay, Wow, we have the Empress. This is amazing. सबसे पहली बात तो आपकी लाइफ में अभी डिवाइन टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है पाइल नंबर टू, जो मुझे यहाँ पर कार्ड से आप लोगों के लिए दिखाई दे रहा है। एंड uh, दूसरी चीज़ मुझे ऐसे दिख रही है कि अभी you are just feeling कि आपकी लाइफ में चीज़ें काफ़ी स्टक चल रही हैं, कि चीज़ें अटकी हुई हैं, because hanged man बात करता है feeling stuck in your life, और या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत टाइम से चीज़ें जो है लाइफ में वो रुकी हुई हैं। बट ऑनेस्टली जो कार्ड्स मुझे दिखा रहे हैं, आपकी एनर्जी करंट बहुत अच्छी है। बेशक आपको लग रहा है कि आपकी लाइफ में कुछ चल रहा है, नहीं चल रहा है, because मुझे इन फ्यूचर आपके लाइफ में बहुत कुछ आते हुए दिखाई दे रहा है। एज if आपको यूनिवर्स प्रिपेयर कर रही है किसी बहुत बड़ी चीज़ के लिए आपकी लाइफ में, जो मुझे यहाँ पर कार्ड्स आपके लिए दिखा रहे हैं। एंड हो सकता है कि पहले आपकी लाइफ में काफ़ी ख़राब टाइम रहा हो, बट अब चीज़ें पहले से थोड़ा सा बेटर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। एंड अगेन ये करंट एनर्जी मैच करती हो तो ही प्लीज़ आप आगे की वीडियो कंटिन्यू करिएगा, मीन्स कि आप आगे वाला पाइल, इस पाइल की रीडिंग को देखिएगा, अदरवाइज आप कोई और पाइल चूज कर सकते हैं। आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग भी करा सकते हैं। इवन अभी thirty first December two thousand twenty one से पहले अगर आप कोई भी tarot reading बुक कराते हैं तो उसके साथ मैं आपकी फ्री में एस्ट्रो कुंडली देखूंगी, एस्ट्रोलॉजी के थ्रू कुंडली देखूंगी। आपको उस कुंडली के लिए एक्स्ट्रा चार्जेस देने की जरूरत नहीं है, जो भी आप पेमेंट करोगे tarot reading के वो उसी में ही इंक्लूडेड होगा। Thank you spirit guides. इनकी करंट एनर्जी क्या है प्लीज लॉर्ड, इनकी करंट एनर्जी क्या है? एरीज, आप अपनी लाइफ में सीरियसली कोई चीज मैनिफेस्ट कर रहे हो, बहुत सीरियसली किसी चीज को मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपको मिलेगी भी, डेफिनेटली वो चीज आपको मिलेगी जो ये कार्ड मुझे यहाँ पर बता रहा है। We have the card first house body. So definitely, जैसे कि <laughs> I am really sorry मैं एक ही वर्ड बार बार यूज कर रही हूँ, बट येस आपको आपकी लाइफ में एक सक्सेस जो है वो बिल्कुल मिलेगा। कुछ लोग हो सकता है कि अपनी लाइफ में कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हैं रिलेटेड टू their career, अपना बिजनेस आप लोग एक्सपैंड करना चाहते हैं, अपना खुद का बिजनेस खोलना चाहते हैं। कुछ लोग मुझे यहाँ पर काफी क्रिएटिव भी दिखाई दे रहे हैं। Some of you guys are expecting a baby, कुछ लोग बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बेबी करने का प्लान अगर ऐसा है तो बिल्कुल पॉजिटिव साइन है आप लोगों के लिए यहाँ से यूनिवर्स की तरफ से, जो मुझे यहाँ पर कार्ड्स में दिख रहा है। उसके अलावा some of you guys are going to get married. ये एक timeless रीडिंग है, बट जो कार्ड मुझे यहाँ पर दिखा रहे हैं, आप में से काफ़ी लोग दो हज़ार बाईस में आप लोगों की शादी होने वाली है। कुछ लोगों के लिए नवंबर, मार्च, मई का मंथ काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है और सितंबर भी, जो कार्ड्स मुझे यहाँ पर दिखा रहे हैं। I know यहाँ पर बहुत ज़्यादा करंट एनर्जी से ज़्यादा आपकी फ्यूचर की चीज़ें आ रही हैं, बट येस ये चीज़ें मुझे काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए दिख रही हैं। कुछ भी इनको सुन के आपको लगा हो ना कि हाँ ये रीडिंग मेरे लिए है, मुझे आगे देखनी चाहिए, तो आप बिल्कुल आगे रीडिंग को देखिएगा। Just a second.
मैं ये करंट एनर्जी के कार्ड्स यही रहने देती हूँ because मुझे इसमें फ्यूचर एनर्जी काफी ज्यादा दिख रही है। Let's see कि हमें और क्या दिखाई देता है। Thank you spirit guides, क्या मैसेज देना चाहती हैं आप स्पिरिट गाइड्स इन लोगों को? पेशेंस, पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज आ रहा है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स भी यहाँ पर आया है। सो डेफिनेटली यहाँ पर पेशेंस बहुत स्ट्रांगली मुझे एक श्योरली वाली एक चीज़ दिख रही है कि पेशेंस आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। जो भी आपके लाइफ में ड्रीम है, जो कुछ भी आप चाह रहे हो, आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो, वो आपको मिलेगा, पर थोड़ा सा आपको पेशेंस यहाँ पर रखना पड़ेगा। यस yes, बिल्कुल एक शुरुआत मुझे दिख रही है। कुछ लोगों अगर आपको ऐसा फील होता है ना कि आपको पाइल नंबर वन देखना चाहिए, तो I would suggest you कि आप बिल्कुल पाइल नंबर वन देखिएगा। कुछ लोगों के लिए मैसेजेस थोड़ा सा मैच कर सकते हैं। Wow, six of swords, past की चीजों से आप बाहर आ रहे हैं, that's really really good thing. और you are moving towards this hierophant. Hierophant यहाँ पे मुझे दिख रहा है एक स्पिरिचुअल अवेकनिंग मुझे होते हुए दिखाई दे रही है यहाँ पर, बहुत amazing. And again I know it's a message, angel message, but यहाँ पर बहुत स्ट्रांग आ रहा है, कुछ ना कुछ आपको सक्सेस मिलने वाला है। बहुत स्ट्रांग ये चीज़ आ रही है। आने वाले नाइन मंथ के अंदर आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा होने वाला है जो कि आपने सोचा नहीं होगा। कुछ एक अच्छी खबर मुझे यहाँ पर दिख रही है, एक हैप्पी न्यूज़ मुझे आप लोगों के लिए यहाँ पर दिखाई दे रही है। And it's really very positive. बेशक कार्ड बहुत पॉजिटिव नहीं है, बट आपकी कार्ड्स की जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। एंड don't stop का कार्ड भी मुझे यही दिखा रहा है कि don't stop, रुकने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा हाँ पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, आप जो भी अपनी लाइफ में करना चाह रहे हैं, बट आगे जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो बहुत अमेजिंग होगा, बहुत फ्रूटफुल होगा। कुछ लोग के लिए मुझे ऐसा लग रहा है that you guys are preparing for a government job. कुछ लोग यहाँ पे किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए या किसी, कुछ लोग पायलट बनना चाहते हैं, किसी चीज़ के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई भी चीज़ हो सकती है। कुछ लोग यहाँ पर कनाडा जाना चाहते हैं या फिर you know out of country जाना चाहते हैं, अब्रॉड जाना चाहते हैं। आपको सक्सेस मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। पाइल नंबर टू, बहुत अच्छी आपको मैसेजेस यूनिवर्स दे रही है। वो आपको ना जिसे कहते हैं कि मोटिवेट कर रही है कि रुकना नहीं है, हार नहीं माननी है, काम बनेंगे, चीज़ें होंगी। क्लैरिटी बेशक अभी लाइफ में आप लोगों को है, बट आगे और ज़्यादा होगी, बिल्कुल होगी आप लोगों को क्लैरिटी। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर एक मैसेज है, अगर आप लोग सिंगल हैं तो लाइफ में एक हेल्दी बाउंड्रीज बना के रखिए। मीन्स कि लव योरसेल्फ, पहले अपना कप जो है उसको प्यार से भरिए, अपने आप से प्यार करिए, एंड आपके जो पर्सन है वो अपने आप खींचे चले आएंगे अपनी लाइफ, आपकी लाइफ के अंदर। क्योंकि यहाँ पर डिवाइन टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मीन्स कि किस्मत का जो समय है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है आपकी लाइफ में, चाहे वो किसी भी चीज़ को लेके हो।
काफ़ी अमेजिंग यहाँ पर मैसेजेस हैं, अगर मैं कहूँ तो बहुत अच्छे मैसेजेस हैं यहाँ पर। एंड बार बार एक बेबी वाली चीज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, तो please friends please let me know अगर ऐसा कुछ है। uh, काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे एक सन दिखाई दे रहा है आप लोगों के लिए। Thank you spirit guides, क्या मैसेज है इनके लिए? तो अगर आप, हो सकता है अगर बेबी के लिए बहुत टाइम से ट्राई कर रहे हो तो uh, मुझे यहाँ पर वो चीज़ दिख रही है कि इन फ्यूचर आपको उसमें एक पॉजिटिव रिजल्ट जो है वो बिल्कुल मिलेगा। Wow, three of wands again, planning and waiting for something. किसी चीज़ का आप वेट कर रहे हो सो वो चीज़ आपको बिल्कुल मिलेगी, वो वेट जो है वो आपका बिल्कुल ख़राब नहीं जाएगा। जजमेंट, वाओ, जजमेंट का कार्ड मुझे यहाँ पर पहली बात तो एक चीज़ दिखा रहा है, एक न्यू बिगनिंग जो आपकी लाइफ में आ रही है, न्यू अपॉर्चुनिटीज आपकी लाइफ में आ रही है। दूसरी चीज़ जो मुझे यहाँ पर आपके लिए दिखाई दे रही है कि आप इन फ्यूचर किसी चीज़ को लेकर रिस्क लेने वाले हो और वहाँ पर भी आपको काफ़ी कुछ अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप लोग जो है कहीं पर जाके आप लोग जॉब करने वाले हैं या कुछ नया you know course start है या कुछ ना कुछ इस तरीके की एक चीज़ है कि you know एक फ्रीडम आपको मिल रही है अपने लिए, आप खुद से एक रास्ता बना के उस रास्ते की तरफ जा रहे हो। हो सकता है कि आपके फ्रेंड्स या आपकी कोई फैमिली का पर्सन आपको वहाँ पे सपोर्ट भी करेगा, सपोर्ट भी आपको बिल्कुल मिलेगा यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा। बेशक आपको अभी लग रहा हो तो अभी आपके लिए ज़रूरी है कि अगर आप कोई चीज़ चाहते हो और आपको लग रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिल रहा, चाहे लव लाइफ में हो या करियर में हो, आप अपना you know आप अपना दिमाग एक ही चीज़ पे, एक ही गोल पे सेट रखो। अगर आप एक ही गोल पे सेट रहते हो ना तो वो चीज़ बिल्कुल मैनिफेस्ट होगी। आप लोगों को एक इम्पॉर्टेंट मैसेज देना चाहूँगी, अगर आप ये करियर एंड वर्क के लिए रीडिंग देख रहे हैं तो अगर आप रोज़ पॉजिटिव एफर्मेशंस अपनी नोटबुक में लिखते हैं, और मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप एक अलग से कोई भी एक कॉपी ले लीजिए, एक नोटबुक ले लीजिए एंड डेली आपको उसमें एफर्मेशंस लिखनी है, पॉजिटिव एफर्मेशंस लिखनी है। आप चाहें तो गूगल पे भी सर्च करके देख सकते हैं। एंड अगर आप उसको पंद्रह से अठारह, फिफ्टीन टू एटीन डेज भी लिखते हैं तो it will manifest into your life just like that. Because आप लोगों का मुझे बहुत ऐसा लग रहा है कि कुछ एक साइकिल थी हार्ड जो आप खत्म करके अब आगे आ चुके हो और अब एक टाइम आ चुका है कि अब अच्छी चीजें आपकी लाइफ में आनी शुरू होंगी। Okay, so let me see with oracle cards कि यूनिवर्स आपको और क्या मैसेज देना चाहती है। Pile number two, thank you universe, क्या मैसेज देना चाहते हो? कुछ लोग अगेन आप लीडरशिप रोल में इन फ्यूचर आ सकते हैं। इवन यूनिवर्स चाहती है कि आप अपने लाइफ के लीडर बने, खुद से अपनी लाइफ को लीड करें। करेज, वाओ, ये पाइल नंबर वन में भी निकला था, this is amazing.
Gateway, wow, definitely यहाँ पर मुझे आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज खुलती हुई दिखाई दे रही है। एंड करेज का कार्ड मुझे यही दिखा रहा है कि आप बहुत कॉन्फिडेंस से आगे अपनी लाइफ में बढ़ोगे। एंड अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो उस चीज़ को धीरे धीरे बिल्डअप करना शुरू करो, क्योंकि कॉन्फिडेंस एक दिन में बिल्डअप नहीं होता, धीरे धीरे बिल्डअप होता है। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि आपको लाइफ में सक्सेस मिलेगा, whether it's in your love life और it's in your career, दोनों चीज़ों में आपको अपनी लाइफ में सक्सेस मिलेगा। लेकिन हाँ, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि चीज़ें धीरे धीरे बनेंगी। और आपने जो भी सपने देखे हैं ना pile two, it's not like कि मैं सिर्फ ये चीज़ ऐसे ही बोल रही हूँ। जो भी लोग यहाँ पर पाइल टू देख रहे हैं, आपकी कुछ ना कुछ सपने in future specially nine month के अंदर अंदर पूरे होने वाले हैं। कुछ ना कुछ, बेशक एक ही चीज़ हो, लेकिन कुछ ना कुछ आपकी डिज़ायर फुलफिल होने वाली है, जो मुझे इन कार्ड्स के थ्रू बहुत स्ट्रांगली फील हो रहा है। Thank you spirit guides. Pile number two को आप क्या एडवाइस देना चाहते हैं? Love, wow, I commit to the practice of seeing the good in all things. ये कार्ड मुझे यहाँ पर दो चीज दिखा रहा है। पहले love yourself, love yourself, you deserve everything that you want in your life. You deserve true love, you deserve amazing job, you deserve a successful business in your life. ये चीज मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए दिख रही है। एंड अगेन ये चीज़ ये भी दिखा रही है कि हर चीज़ में पॉजिटिव सोचो, सो डेफिनेटली आपको वो पॉजिटिव चीज़ मिलेगी भी, बिल्कुल मिलेगी वो पॉजिटिव चीज़ आपको। Freedom, see I told you about this freedom. मैंने इस कार्ड में आपसे जजमेंट के कार्ड में बात करी थी कि आप फ्री होके कुछ कर रहे हो, तो I possess the power and the free will to create my own happiness. I told you, आप अपनी चीज़ें खुद से बनाओगे। और यूनिवर्स कह रही है कॉन्फिडेंस के थ्रू कॉन्फिडेंस लेके आप आगे बढ़िए, आपको बहुत सक्सेस मिलेगा। पाइल नंबर टू, बेशक आपकी कोई भी सिचुएशन और आपको लग रहा हो ना कि नहीं नहीं ये रीडिंग मेरी नहीं है, बट अगर आपने गलती से भी ये रीडिंग चूज करी है ना, ट्रस्ट मी ये आपकी ही रीडिंग है। ये सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए ही बनी है, जो भी लोग पाइल नंबर टू देख रहे हैं। एंड ये रीडिंग मैच करती हो तो मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है आपकी फ्रेंड को या किसी पर्सन को ये हेल्प कर जाए। एंड अगेन आप कोई पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ अलग से जानना चाहते हैं, तो मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग करा सकते हैं। और pick a card रीडिंग्स देखना चाहते हैं, स्पिरिचुअलिटी के बारे में जानना चाहते हैं, तो मेरा यूज़र नेम यहाँ लिखा होगा Instagram का, वहाँ आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। So thank you so much, have a nice day, bye, take care. Hi pile number three, तो जिन भी लोगों ने नो नीड टू वरी का कार्ड चूज किया है, चलिए देखते हैं आप लोगों की रीडिंग। एंड सबसे पहले मैं आप लोगों की करंट एनर्जी देखूंगी। तो जो लोग मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो मैं सबसे पहले आप लोगों की करंट एनर्जी चेक करती हूँ। अगर वो करंट एनर्जी आपसे मैच करती है तो ही मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप लोग आगे की वीडियो को देखें, अदरवाइज आप कोई और पाइल चूज कर सकते हैं।
किसी और पर्सन की रीडिंग देख सकते हैं या मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग भी करा सकते हैं। Thirty first December two thousand twenty one तक मैं ये ऑफर दे रही हूँ, जहाँ पर अगर आप कोई भी पर्सनल पेड रीडिंग बुक कराते हैं, tarot reading बुक कराते हैं, तो उसके साथ साथ आपको फ्री कुंडली एनालिसिस भी मिलेगा, मतलब बर्थ चार्ट एनालिसिस भी मिलेगा। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करने की ज़रूरत नहीं है, वो उसी में ही इंक्लूडेड हो जाएगा। साथ ही साथ मैं आपकी करंट एनर्जी भी चेक करके बताऊंगी और एंजल गाइडेंस क्या है वो भी बताऊंगी, चाहे आप कोई भी रीडिंग बुक कराएं तो। तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके करा सकते हैं। Thank you spirit guide. इनकी करंट एनर्जी क्या है, इनकी लोगों की करंट एनर्जी क्या है पाइल नंबर थ्री की? Sagittarius. Wow, what is the current energy? Tenth house. Okay, tenth house Sagittarius, strong energy. कुछ लोगों का ये साल हो सकता है काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं गया है जो पाइल नंबर थ्री देख रहे हैं, एंड uh, आपकी बिलीफ सिस्टम में काफ़ी चेंज भी आया है इस साल, ये हो सकता है। कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि चीज़ों में आपको यहाँ पर, क्योंकि टेंथ हाउस मुझे यहाँ पे सैटर्न की एनर्जी दिखाता है कि ये प्री कौन का हाउस है, तो डिलेज, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन, आप चाहते हो कि आपको you know society में एक रिकॉग्निशन मिले, कोई माइलस्टोन है जो आप चाहते हो पूरा करना, उस तरीके की यहाँ पर एनर्जी है। और सेजिटेरियस मुझे बताता है कि इस साल आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल भी हुए हो, काफ़ी रिलीजन को लेके या तो आपने पढ़ाई करी है या पढ़ा है, या कुछ लोगों का हो सकता है कि हायर स्टडीज़ आप कर रहे हो लेकिन कुछ ना कुछ डिलेज या प्रॉब्लम्स वहाँ पर आ रहे हैं। कुछ लोग अब्रॉड जाना चाहते हैं, कहीं ट्रैवल करना चाहते हैं, वहाँ पर थोड़ा बहुत इश्यू हो रहा है। कुछ लोगों ने इस साल अपना नया काम शुरू किया है जो कि ऑनलाइन काम हो सकता है, बट चीज़ें थोड़ा डिले में आगे बढ़ रही हैं, <clears throat> वो पॉसिबिलिटी भी यहाँ पर हो सकती है। Because tenth house the world card, it's showing me कि आपकी लाइफ में एक साइकिल चल रही है जहां पर आपको मैच्योर बनाया जा रहा है, इमोशनली बैलेंस्ड बनाया जा रहा है, ताकि आप लाइफ को थोड़ा प्रैक्टिकली भी देख सकें। वो वाली चीज मुझे यहाँ पर दिख रही है। चलिए मैं एक tarot card भी निकाल लेती हूँ आप लोगों के लिए, थोड़ा और डिटेल में करंट एनर्जी देखने के लिए, ताकि आपको भी समझ में आ जाए कि ये रीडिंग आपसे मैच करेगी या नहीं। Thank you so much for people who picked pile number three. Please spirit guides and angels, क्या करंट एनर्जी है इन लोगों की? आप ऐसे काफ़ी लोग जो है ना, you are running toward someone, आप लोग किसी पर्सन को चेस कर रहे हैं या किसी पर्सन के पीछे भाग रहे हैं। कुछ लोगों को ऐसा लग रहा है कि वो शायद आपकी twinflame है या बहुत you know कुछ एक मीनिंगफुल कनेक्शन है। <coughs> I am sorry, but वो कनेक्शन बहुत पॉजिटिव मुझे यहाँ पर नहीं दिख रहा आप लोगों के लिए। ये उन्हीं लोगों के लिए जिनसे ये मैच कर रही है कि आप किसी पर्सन के साथ कनेक्शन में नहीं है, बट स्टिल आप उस पर्सन के पीछे भाग रहे हैं क्योंकि आपको उस पर्सन पे क्रश है, आपको होप है एक, लेकिन वो पर्सन आपके लिए ठीक नहीं है या आपकी स्पिरिट गाइड्स आपको मैसेज दे रही हैं। पाइल नंबर थ्री को करंट एनर्जी क्या है इनकी universe?
आप लोग ना कुछ निराश हैं कि जैसे कि आपने अपनी लाइफ में कुछ चाहा और वो मिला नहीं। स्पेशली कुछ लोगों का मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपको कोई एक पर्सन चाहिए था अपनी लाइफ में या किसी तरीके से अपनी लाइफ चाहिए थी, वो हुई नहीं है, तो आप परेशान हैं उस वजह से। Judgement and three of wands. Okay, you are waiting for something, आप किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं। बहुत अच्छा कार्ड आया है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, जो कि मुझे दिखाता है कि आप लॉजिकली प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में आपने अभी अभी सोचना शुरू किया है। <coughs> I am sorry, हो सकता है कि पहले ऐसा नहीं था, पहले आप इतना नहीं सोच रहे थे, बट आपने अभी ये सोचना शुरू किया है। अगर नहीं किया है तो आप लोगों के लिए ये मैसेज है पाइल नंबर थ्री, थोड़ा सा लॉजिकली प्रैक्टिकली सोचिए, क्योंकि अगर टेंथ हाउस का यहाँ पर कार्ड आया है ना, तो अगर आप दिल से ज़्यादा चलेंगे, मीन्स कि आप बहुत इल्यूजन में अगर रह रहे हैं ना, तो परेशान होंगे आप लोग। थोड़ा सा प्रैक्टिकली सोचोगे लाइफ तो ज़्यादा बेटर रहेगी आप लोगों की। <coughs> क्योंकि एक तो आपकी, I am sorry, I am really sorry, मैं बार बार खांस रही हूँ। एक तो मुझे आप लोगों की ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है, और बहुत मेजर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है कि मैं ये बोलूँगी कि नहीं डेथ और रीबर्थ और बहुत कुछ इंटेंस है, इतना कुछ इंटेंस नहीं है यहाँ पर, पर कुछ ना कुछ एक शिफ्ट मुझे दिख रहा है यहाँ पर, लेकिन वो ज़रूरी शिफ्ट था आपके लिए। अगर वो शिफ्ट आपकी लाइफ में नहीं आता ना, तो आप लाइफ में पीछे ही रह जाते। जो चीज़ आपकी लाइफ में हो रही है ना, आप ये मान लो कि बेशक आपको वो चीज़ अभी ख़राब लग रही है, आने वाले तीन से चार साल में आपको लगेगा कि उस टाइम जो हुआ ना वो बहुत अच्छा हुआ, जो मुझे कार्ड्स दिखा रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्स आपको किसी ना लॉन्ग टर्म या स्टेबल चीज़ की तरफ लेके जा रही है, जो कार्ड्स में मुझे यहाँ पर दिख रहा है। ओके, uh, सो अगर ये आपसे मैच करती है तो आप, आप आगे की रीडिंग बिल्कुल देखिएगा। अब मैं ये देखूंगी कि आपकी स्पिरिट गाइड्स, आपकी प्यारी एंजल्स जो है वो आपको क्या बताना चाहती हैं, ठीक है। Thank you spirit guides. Pile number three, no need to worry. क्या मैसेज आप इनको देना चाहते हैं? एक मैसेज तो ये हो ही गया कि इनको स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। World card, oh my god, can you see that? ये अभी आपकी उसमें भी आया था, the world current energy में, जो मैं आपसे कह रही थी वही चीज आई है यहाँ पे। Two of wands, you need to do planning. किसी चीज की आपको प्लानिंग यहाँ पर करनी पड़ सकती है। इन फ्यूचर कुछ शिफ्ट आपके लाइफ में आ सकता है कि जिस डायरेक्शन पे आप जा रहे हैं ना, उससे थोड़ा चेंज आपकी किस्मत आपको लेके जाएगी, किसी चेंज में आप जाएंगे, जो ये कार्ड मुझे यहाँ पर बता रहा है। एट ऑफ सॉर्ड्स मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली दिखाता है। ये कार्ड आपको ये दिखाता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि आप किसी चीज में फंस गए हो, एक नेगेटिव थिंकिंग पैटर्न यहाँ पे चला आ रहा है चला आ रहा है और आपको ऐसा लग रहा है कि कोई रास्ता नहीं है, कुछ नहीं मुझे पता है कि क्या होना है और क्या नहीं होना है। But in reality universe is telling you कि आप बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हो, आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो किसी चीज़ को लेके, और यही रीज़न है कि जो काम आपके थोड़े जल्दी जल्दी होने थे वहाँ पे थोड़ा सा डिले इसी वजह से आपको फील हो रहा है।
Wow, ten of cups. Ten of cups मुझे यहाँ पर दिखाता है कि कुछ लोगों के लिए तो अगेन मुझे यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कि आप लोगों को ना इमोशनल सेटिस्फेक्शन मिलने वाली है फ्यूचर में, कि मतलब दिल से किसी चीज़ को लेके खुशी होने वाली है इन फ्यूचर। कोई भी चीज़ वो हो सकती है, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है तो कुछ लोगों को हो सकता है कि कुछ लव रिलेटेड चीज़ हो, किसी लोगों के लिए करियर रिलेटेड चीज़ हो, जो कार्ड मुझे यहाँ पर दिखा रहा है। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग बहुत टैलेंटेड, बहुत क्रिएटिव है। म्यूजिक एंड डांस में कुछ लोग यहाँ पर हो सकते हैं, आर्ट्स भी हो सकती है। बहुत टाइम से आपने उस एनर्जी को दबा के रखा है, बट इन फ्यूचर आप किसी क्रिएटिव फील्ड में जा सकते हैं। Wow, queen of cups. ये जो कुछ भी चल रहा है यूनिवर्स आपको बता रही है, वो इसलिए हो रहा है ताकि आप इमोशनली मैच्योर हो सके एंड अपने इमोशंस पे आप लोग ध्यान दे सकें, वर्क कर सकें, इसलिए ये चीज़ें हो रही हैं। चलिए फ्रेंड्स, आपके लिए एक और कार्ड निकालते हैं पहले। एम्परर। वाओ, आपको याद है आप लोगों की करंट एनर्जी में एम्प्रेस आया था। सो अगेन काफ़ी लोगों के लिए मुझे यहाँ पर लव में भी कुछ सेटिस्फेक्शन और फुलफिलमेंट मिलती है। कुछ लोगों का मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपने पार्टनर के साथ सेपरेटेड है, अगर आप लोग मैरिड थे तो हो सकता है आप दोनों का रीयूनियन इन फ्यूचर हो सकता है, जो कार्ड मुझे यहाँ पर दिखा रहे हैं, या कोई ना कोई पर्सन आपकी लाइफ में आ सकता है जो आपको इस लव जर्नी में बहुत हिम्मत दे सकता है, सपोर्ट कर सकता है, जो ये कार्ड मुझे यहाँ पर बता रहा है। बाकी लोगों के लिए अगेन मुझे दिख रहा है कुछ लोग अपना खुद का काम या तो स्टार्ट करने वाले हैं, अगर अपना खुद का आपका काम है तो इन फ्यूचर आप काफ़ी अच्छी पोजीशन पे जाने वाले हैं, जहाँ पर काफ़ी कुछ आपको लगेगा कि आपके फेवर में हो रहा है। जो आपको अभी जो कुछ भी हो रहा है ना, वो आपको इतनी नॉलेज, इतना विजडम दे रहा है कि आप इस एम्परर की पोजीशन पे बैठो जाके। जो ये एम्परर, जो ये राजा की जो पोजीशन होती है, वहाँ पर बिठाने के लिए यूनिवर्स आपको इतना कुछ दे रही है। So let me see with one more card. Thank you universe. Pile number three के लिए आप स्पिरिट गाइड क्या बताना चाहते हैं? थ्री ऑफ कप्स, कोई इवेंट, कोई सेलिब्रेशन, कोई वेडिंग, कोई फंक्शन आ सकता है इन फ्यूचर जो आपके लिए काफ़ी फ्रूटफुल हो, जो आपके लिए अच्छा हो। कोई प्रमोशन भी हो सकता है। ये भी इस कार्ड, ये जो कार्ड है इस बारे में बात करता है। ये कार्ड इस भी बारे में बात करता है कि अगर आप लोग लोनली फील कर रहे हैं, आप लोगों की फ्रेंड्स नहीं है या कोई भी पर्सन नहीं है, तो इन फ्यूचर ऐसे कोई लोग आपकी लाइफ में आ सकते हैं जो आपको लगेगा कि जिनसे आपकी एनर्जी मिलती है, वाइब्स मिलती हैं, तो वो वाली चीज़ भी कार्ड मुझे यहाँ पर दिखा रहा है। Thank you spirit guides for people who picked pile number three. क्या मैसेज है इन लोगों के लिए? Abundance. Wow, pile number three, आप लोगों की लाइफ में बिल्कुल अबंडेंस आएगी, लेकिन थोड़ा सा वक्त हो सकता है कुछ लोगों को अकेले बिताना पड़े।
क्योंकि अभी हो सकता है आप में से कुछ लोग सॉलिट्यूड में हैं या आपको ऐसा लगेगा कि अभी जो है थोड़ा सा एक ऐसा फेज हो, आ, हो सकता है कि जो टाइमिंग मुझे दिख रहा है कुछ लोगों के लिए seven week, seven days, seven month, seven number काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आ रहा है। तो कुछ टाइम के लिए हो सकता है आपको ऐसा लगे कि बहुत सपोर्ट नहीं मिल रहा है, काफ़ी अकेले हैं, but in future definitely you will get that support in your life. Please spirit guide, क्या मैसेज देना चाहते हैं आप इन्हें पाइल नंबर थ्री को? Guilt. I release any belief that no longer assist in my soul growth. तो आप में से काफ़ी लोग किसी चीज़ को लेके बहुत गिल्टी फील अगर कर रहे हैं तो आपको अब ये समझने की ज़रूरत है कि पास्ट की चीज़ों को पास्ट में रहने दो, उन चीज़ों को एज अ लेसन देखो अपनी लाइफ में और आगे बढ़ो। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए। एंड अभी आपके लिए ये भी इंपॉर्टेंट है कि आप थोड़ा सा चीज़ों को ना रिलीज़ कर दो, बहुत ओवर थिंकिंग मत करो, क्योंकि वो जो आप ओवर थिंकिंग कर रहे हो ना उससे कुछ अच्छा नहीं हो रहा, चीज़ें ख़राब ज़्यादा हो रही हैं। तो थोड़ा सा यूनिवर्स में ट्रस्ट करो और वो ट्रस्ट ही जो है ना वो काफ़ी कुछ आपकी लाइफ में लेकर आएगा। सो फ्रेंड्स, अगर ये रीडिंग आप लोगों से मैच करती है, रेजोनेट करती है, तो मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। पर्सनल पेड रीडिंग कराने के लिए अगेन आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग करा सकते हैं। एंड बिल्कुल रीडिंग अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा और कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा मुझे। So thank you so much, have a nice day, bye, take care.